Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है मेरे इस प्यारे से चैनल पे और आज मैं यहाँ पर आपको सिखाने जा रहा हूँ लीनियर इनइक्वालिटी। तो हेडिंग बना लीजिए बच्चों, लीनियर इनइक्वालिटी। ओके, तो देखिए लीनियर इनइक्वालिटी क्या होता है। लीनियर का मतलब क्या होता है? लीनियर का मतलब स्ट्रेट लाइन, और इनइक्वालिटी का मतलब क्या है? Not equality. Okay, मतलब यहाँ पर आपके पास इक्वालिटी नहीं है, मतलब इक्वल नहीं है, और साथ ही साथ कैसी है? Straight line. तो आपने देखा होगा, सबसे पहले इसके हम बात करते हैं इक्वालिटी की। इक्वालिटी का दूसरा नाम होता है इक्वेशन। तो पहले देखो हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है इनइक्वालिटी, ओके ना। और इनइक्वालिटी का हमें पहले पढ़ना पड़ेगा इक्वालिटी, बिकॉज इक्वालिटी का जो रेसिप्रोकल है, जो एंटोनिम है, वो क्या है? इनइक्वालिटी है। तो इनइक्वालिटी को जानने के पहले हम इक्वालिटी को जानते हैं कि इक्वालिटी क्या है। अगर हिंदी में बात की जाए तो इस चैप्टर का नाम है रैखिक असमिका, रैखिक असमिका। ओके, तो असमिका के पहले हमें जानना पड़ेगा समिका को। समिका का मतलब होता है समीकरण। समीकरण in English it is called equation guys, equation. So what is equation? In previous classes we have learned about equation that equation is ax plus by plus c equal to 0. This is called equation. ये इक्वेशन होती है, है ना। आप जानते होंगे जब इस इक्वेशन को आप, क्योंकि दो वेरिएबल हैं और x की पावर भी कितनी है 1 और y की पावर कितनी है 1, so this equation is called linear equation. अब बहुत लोग जानते होंगे लीनियर नाम क्यों पड़ा, बिकॉज इसमें जुड़ा है लाइन, और जब आप इसको ग्राफ में प्लॉट करते हैं तो ये लाइन देता है। That's why the name of this equation becomes linear equation. So this is our linear equation, okay, and this is the line जिसको हमने ड्रॉ किया है ग्राफ पे। इस लाइन का नाम है a x plus b y plus c equals to zero, okay. इस लाइन का नाम है a x plus b y plus c equals to zero. ये लाइन जो है, एक बार फिर से इसको बना देता हूँ मैं। ये देखिए, ये लाइन यहाँ से यहाँ जा रही है, ये लाइन है, ओके। सो ये अपने पास ये लाइन है। अब देखिए ये जो इक्वेशन है इस पे कितने पॉइंट्स हैं, इसको सेटिस्फाई करने वाले पॉइंट कौन-कौन से हैं। तो भाई ये इक्वेशन लाइन को रिप्रेजेंट करता है, तो जो पॉइंट लाइन के सॉल्यूशंस होंगे वही इस इक्वेशन के सॉल्यूशन होंगे। मतलब जो पॉइंट लाइन के ऊपर लाई करेंगे वही इस स्ट्रेट लाइन के ऊपर लाई करेंगे, वही इसके सॉल्यूशन होंगे।
Okay, so how many points are there, वहाँ पे कितने पॉइंट है इस लाइन के ऊपर लाइन करने वाले? इनफाइनाइट पॉइंट। जी हाँ, तो इनफाइनाइट पॉइंट है, मतलब इस इक्वालिटी के, इस इक्वेशन के कितने सोल्यूशन है? इनफाइनाइट सोल्यूशन है। तो एक सिंगल इक्वेशन के कितने सोल्यूशंस होते हैं? इनफाइनाइट इक्वेशन होते हैं। टू वेरिएबल का इक्वेशन है, इसके कितने इक्वेशंस यहाँ पे देख रहे हैं? इनफाइनाइट इक्वेशन। अब बच्चों दो चीजें हो सकती हैं, मतलब यहाँ पे क्या है, इस लाइन को सेटिस्फाई करने वाले पॉइंट्स इसके सोल्यूशन हैं। अब दो बातें हो सकती हैं कि इस एक्सप्रेशन को की value a x plus b y plus c की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाए, या a x plus b y plus c की वैल्यू लेसर देन ज़ीरो हो जाए। समझ रहे हैं आप इसका मतलब? मतलब उन पॉइंट का कलेक्शन जो वैल्यू जो है इस लाइन की, मतलब वो पॉइंट्स जो इस इक्वेशन की वैल्यू ज़ीरो से ग्रेटर दे और ज़ीरो से लेसर दे। तो ये क्या थी? इक्वालिटी थी, और ये बन गई है इनइक्वालिटी। तो ये प्योर इनइक्वालिटी है। ओके, ये कहलाती है pure inequality. A x plus b y plus c y greater than zero, मतलब लाइन में लाइन के ऊपर के पॉइंट, लाइन के ऊपर के point. So a x plus b y plus c greater than zero में क्या आएगा? एक रीजन आएगा, क्योंकि इस लाइन के सभी इस तरफ के पॉइंट आपके a x plus b y plus c greater than zero में आ जाएँगे। सो ये जो रीजन कवर होगा ना, ओके, हम निगेटिव में मत जाइएगा, क्यों? क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको बोल रखा, वैसे यहाँ पे जा सकते हैं, मैंने आपके सामने कोई शर्त नहीं दी है, बट यदि मैं आपको एक शर्त दे दूँगा कि x की वैल्यू भी ज़ीरो से बड़ी और y की वैल्यू भी ज़ीरो से बड़ी, मतलब मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहा हूँ, मगर मैं प्रथम चतुर्थांश की बात कर रहा हूँ, तो मेरे सारे सोल्यूशंस कहाँ होंगे? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। बट यदि नहीं बोला गया तो आप जहाँ भी मर्जी चाहो जा सकते हो। तो ये ग्रेटर देन ज़ीरो का ये आ जाएगा इसका दायरा। ओके, ये इसका, ये क्या कहलाता है? ये रीजन कहलाता है, रीजन। ओके, एक बात, और लेस देन ज़ीरो का रीजन किधर जाएगा? लेस देन ज़ीरो का रीजन इधर जाएगा। चलिए, तो ये बेसिक सी बात हो गई है, बट हमारा टारगेट यहाँ पे बेसिक पढ़ना नहीं है, हम थोड़ा सा हाई लेवल पे जाना चाहते थे। ये इंट्रोडक्शन, बट ऐसे ही मन बोल पड़ा कि इंट्रोडक्शन दे दिया जाए तो दे दिया मैंने। चलो तो आगे की बात करते हैं, जो हम मेन आज यहाँ पे टास्क है हमारे पास। मैं कुछ हाई लेवल कंसेप्ट आपको डिस्कस करना चाहता हूँ। देखो जी क्या है वो कंसेप्ट। कंसेप्ट ये है कि अगर आपके पास में x is between a to b, x is between a to b और a भी ग्रेटर देन ज़ीरो है और b भी ग्रेटर देन ज़ीरो है, समझ गए ना?
तो देखो मजे की बात क्या, आपको ये कुछ भी भूल जाए तो आप दो नंबर ले लिया करो, जैसे पाँच और सात, ओके। तो x की वैल्यू जो है पाँच से बड़ी है और सात से क्या है, छोटी है। तो यदि आप वन अपॉन एक्स करोगे तो ये भी हो जाएगा वन अपॉन ए और ये हो जाएगा वन अपॉन बी। अब बोलो इनइक्वालिटी का साइन क्या हो जाएगा, तो इनइक्वालिटी का साइन अब चेंज हो जाएगा, अब वन अपॉन ए बड़ा हो जाएगा और वन अपॉन बी छोटा हो जाएगा। इसको पलट करके अच्छे से लिखोगे तो क्या लिख सकोगे, इसको लिखोगे आप one upon x is between one upon b to one upon a. ये देखिए, ठीक है। सो इस तरीके से यहाँ पे, यहाँ पे आप पलट करके देख लो तो आपको मोर क्लियर होगा। एक्स का उल्टा कर दिया वन अपॉन एक्स, ओके, और एक तरफ है वन अपॉन फाइव और एक तरफ है वन अपॉन सेवन। तो देखो इसको यदि देखोगे तो ये वन अपॉन सेवन से बड़ा और वन अपॉन फाइव से छोटा, ठीक है ना। तो जो बड़ा था वो सबसे छोटा हो जाएगा, तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू जो है वन अपॉन सेवन से बड़ी होगी और वन अपॉन फाइव से छोटी होगी। तो ध्यान रखना है इस बात को। एक और एग्जाम्पल ले लेता हूँ मैं आपको समझने के लिए कि अगर x की वैल्यू जो है, अगर x की वैल्यू पाँच से लेके दस के बीच में है, ओके, तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू किससे किससे होगी, तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू वन अपॉन दस से बड़ी होगी और वन अपॉन पाँच से छोटी होगी। इसकी आप आदत बना लीजिए क्योंकि ये आदत बहुत अच्छी है, ओके। मतलब ये चीज़ इधर चली जाएगी अपॉन में, ये चीज़ इधर चली जाएगी, ओके, इस तरीके से कुछ काम होगा। तो ये पहली चीज़ हो गई। ये कब था, जब दोनों पॉजिटिव थे। अब आइए थोड़ा हाई लेवल पे बात करते हैं। दूसरा एक ले लेते हैं नेगेटिव और एक ले लेते हैं पॉजिटिव, ठीक है ना। एक ले लेते हैं नेगेटिव, एक ले लेते हैं पॉजिटिव। तो पहले मैं आपसे गलती करवाऊंगा, बाद में उसके कंसेप्ट बनाऊंगा। चलो देखो, x की वैल्यू सेवन से बड़ी, माइनस सेवन से बड़ी और माइनस टू से छोटी। लो भाई, दोनों नेगेटिव ले लिया मैंने। ए भी लेस देन जीरो है, बी भी लेस देन जीरो है, ओके। एक्स की वैल्यू माइनस सेवन से बड़ी है और माइनस टू से जो है छोटी है, ठीक है ना। Okay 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 okay, तो इसमें तो कोई गलती के चांसेस नहीं है, नो प्रॉब्लम। दोनों ही नेगेटिव हैं यहाँ पे, दोनों ही यहाँ पे क्या है, नेगेटिव है। तो आइए देखते हैं, अब इसको यदि आप पलट दोगे तो वन अपॉन एक्स, देखो सोचो क्या होगा, वन अपॉन एक्स यहाँ पे ले लो माइनस सेवन, पहले इसको भी पलट दो, माइनस वन अपॉन सेवन और माइनस वन अपॉन टू। अब बताओ माइनस वन अपॉन सेवन और माइनस वन अपॉन टू में कौन बड़ा है और कौन छोटा है। माइनस वन अपॉन सेवन और माइनस वन अपॉन टू में कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो देखिए आपको क्लियर दिख रहा होगा यहाँ पे आपने अपॉन में कर दिया है, ठीक है ना। तो अपॉन में माइनस वन अपॉन सेवन जो होगा वो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा और माइनस वन अपॉन टू छोटा हो जाएगा, ठीक है ना। क्यों ऐसा होगा देख लीजिए आप, अगर आप यहाँ पे फोर करते तो आपको और ब्यूटीफुली क्लियर होता। सेवन थोड़ा आपको प्रॉब्लम करेगा। मैं फोर करके एग्जांपल लेता हूँ कि x की वैल्यू माइनस फोर से बड़ी है और माइनस टू से छोटी है, तो वन अपॉन एक्स आपने किया है तो एक जगह कितना आ जाएगा, एक जगह आ जाएगा माइनस वन अपॉन टू मतलब माइनस जीरो पॉइंट फाइव, और एक जगह माइनस वन अपॉन फोर मतलब कितना आ जाएगा माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव। अब अंदाज़ा लगाओ कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, ठीक है ना। तो देखो minus zero point two five जो होगा वो ज़्यादा क्लोज होगा, तो ये बड़ा होगा और ये क्या होगा, छोटा होगा। तो क्या कंडीशन बन गई अपने पास में कि वन अपॉन एक्स जो है वो माइनस जीरो पॉइंट फाइव से बड़ा होगा और जीरो पॉइंट टू फाइव से छोटा होगा। ओके, मतलब माइनस वन अपॉन टू से बड़ा और माइनस वन अपॉन फोर से छोटा। तो यहाँ पे भी आपने देखा कि इनइक्वालिटी इनइक्वालिटी जो है सिंपली पलट गई, ये चीज़ इधर आ गई है, ये चीज़ इधर इधर आ गई है। सो क्या लिख दिया अपन ने सीधे, x की value minus one upon two से बड़ी and minus one upon four से छोटी। Yes, minus one upon two से बड़ी, माइनस वन अपॉन फोर से छोटी, है ना मजे की बात। तो एक बार और एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं। x की वैल्यू अगर जो है माइनस टू से माइनस सेवन के बीच में है तो वन अपॉन एक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन बाई टू और माइनस वन बाई सेवन, ठीक है ना। यस, तो अब इसको आदत बना लीजिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, अगला कंसेप्ट लिखते हैं। अगर x की वैल्यू माइनस फाइव से बड़ी है और सात से छोटी है तो one upon x, one upon x, आप सोच रहे होंगे कि ये वन अपॉन सेवन और माइनस वन अपॉन फाइव, क्या ऐसा होगा? माइनस वन अपॉन फाइव से छोटी और वन अपॉन सेवन से बड़ी? बिल्कुल नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता है। ऐसा कोई नंबर ही नहीं प्रेजेंट करता है कि माइनस वन अपॉन फाइव से छोटा हो और वन अपॉन सेवन से बड़ा हो। ऐसा कोई नंबर ही नहीं होता है कि वन अपॉन सेवन से बड़ा हो और माइनस वन अपॉन फाइव से छोटा हो। ये क्यों हो रहा है मालूम बच्चों? इसलिए क्योंकि यहाँ पे सेवन बैठा हुआ है, ओके, यहाँ पे माइनस फाइव बैठा हुआ है और इसके बीच में क्या है, ज़ीरो। और ज़ीरो जब आता है तो रूल उलट पुलट हो जाते हैं, तो ये रूल जो है ये गलत बनेगा यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे ये जो रूल है ये रूल अप्लाई नहीं होगा। तो आपको इस इनइक्वालिटी को दो पार्ट में करना पड़ेगा। ये जो आपके सामने इनइक्वालिटी है अब इसको दो पार्ट में करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो कैसे करेंगे आइए समझते हैं इसको। तो क्या था, x की वैल्यू जो थी माइनस फाइव से बड़ी थी, ओके, और सेवन से छोटी थी। तो इसको अलग अलग ले लीजिए। पहला ले लीजिए x is greater than minus five, okay, x is greater than minus five, तो one upon x, one upon x less than minus one upon five, one upon x less than minus one upon five. एक तो चीज़ ये हो गई कि one upon x less than होगा माइनस वन अपॉन फाइव। और दूसरी चीज़ ले लीजिए, क्या दिया था कि x less than seven x less than seven, तो one upon x greater than one upon seven, तो ये इसका सोल्यूशन आएगा। मतलब इस केस में आप कह सकते हैं कि यदि बीच में ओरिजिन आ रहा हो, if x is between a and b and if a is less than zero and b is greater than zero, if a is less than zero and b is greater than zero, तो क्या होगा, वन अपॉन एक्स जो आएगा that will be less than one upon a and one upon x जो आएगा वो होगा that will be greater than one upon a, one upon b. Okay, फिर से लिखता हूँ कि अगर आपके पास ए लेस देन जीरो है और बी ग्रेटर देन जीरो है और x is lying between a to b, x is lying between a to b, तो one upon x is lying less than one upon a and one upon x greater than one upon b. देखिए बेसिक वाले बच्चों को ये चीज़ समझ में नहीं आ रही होगी, एलेवन ट्वेल्थ वालों को, क्योंकि उनको थोड़ा सा मेहनत की ज़रूरत है। हाँ, जो मेहनत कर चुके होंगे उनको ज़रूर समझ में आ रही होगी। बेसिक एकदम जिनका पहला चैप्टर उनको लग रहा होगा भाई ये क्या स्टार्ट कर रहे हैं sir ji. One upon x less than one upon a and one upon x greater than one upon b. Important है, इसलिए एक बार फिर से इसको लिखना चाहूँगा कि एक्स की वैल्यू अगर ए से लेके बी के बीच में है, okay, and a is less than zero and b is greater than zero, तो क्या कंडीशन बनेगी, तो यहाँ पे हो जाएगा <coughs> तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x is less than one upon a and x is greater than one upon b. तो जैसा पिछला क्वेश्चन आपने देखा था, है ना, पिछला क्वेश्चन मैं बैक करता हूँ, देखिए स्लाइड को, तो आप उसमें देख लेंगे कि यहाँ पर x की वैल्यू क्या थी, वन अपॉन सेवन से ग्रेटर आई थी और माइनस वन अपॉन फाइव से लेस आई थी, ठीक है, एग्जैक्टली। तो देखते हैं कुछ एग्जाम्पल इसके, एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं। देखिए जैसे कह दिया आपके पास में कि if x is lying between minus three to seven, if x is lying between minus three to seven, तो चलो भाई क्या हाल होंगे, देखो वन अपॉन एक्स जो होगा वो वन अपॉन एक्स जो हो जाएगा, हम्म, वो लेस देन कितना हो जाएगा, minus one upon three. One upon x जो है लेस देन हो जाएगा minus one upon three and one upon x जो है वो ग्रेटर देन हो जाएगा कितना, वन अपॉन सेवन। तो नंबर लाइन में इसका जो आंसर निकलेगा वो क्या निकलेगा, minus one upon three to infinity इधर की तरफ and one upon seven to infinity, ठीक है ना, ये इसका सोल्यूशन बनेगा, ठीक है ना। X is less than minus one by three and x is greater than, uh, कितना हो जाएगा, वन अपॉन सेवन। चलिए अब आते हैं कुछ स्क्वायरिक वाले के खेल में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्क्वायरिक वाले के खेल में। अगर आपके पास x की value minus three to nine lie कर रही है, अगर आपकी वैल्यू x की value minus three to nine lie कर रही है। सो, x की वैल्यू माइनस थ्री से लेके नाइन के बीच में लाई कर रही है ओके और हम आपसे पूछना चाह रहे हैं कि एक्स स्क्वायर क्या होगा एक्स स्क्वायर क्या होगा। तो एक नया बच्चा क्या करेगा माइनस थ्री का स्क्वायर भी नाइन कर देगा और यहाँ पे एक्स है और इसको ये एट्टी वन कर देगा नाइन से लेके एट्टी वन। देखिए ऐसा नहीं है बट अब आपके पास यदि एक्स स्क्वायर निकालना है तो माइनस थ्री से लेके अगर आपको नाइन तक का डोमेन दिया गया है तो देखिए बीच में क्या पड़ रहा है, ज़ीरो पड़ रहा है। ये माइनस थ्री है, ये यहाँ पे नाइन है और आपके बीच में क्या पड़ रहा है, ज़ीरो पड़ रहा है। तो एक चीज़ तो आपको पता होगी कि अगर यहाँ से लेके किसी भी नंबर का स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर क्या हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है। मतलब ये चीज़ पूरी पलट के इसी के ऊपर आ जाएगी स्क्वायर की तरह यदि हम करते हैं तो। हाँ, लोएस्ट नंबर क्या बचेगा, ज़ीरो बचेगा, तो ज़ीरो का स्क्वायर। तो यदि बात की जाए इसका स्क्वायर क्या होगा, तो एक्स स्क्वायर की जो मिनिमम वैल्यू सेट होगी वो कितनी होगी, ज़ीरो, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, एट्टी वन। ओके, सो क्या लिखेंगे हम, x square, sorry x square belongs to zero to eighty one, zero close रहेगा और एट्टी वन ओपन रहेगा, ठीक है। हाँ, तो क्या है भाई, क्या कंसेप्ट बन गया? कंसेप्ट ये बन गया हमारे पास कि अगर x की वैल्यू जो है a से लेके b के बीच में लाई कर रही है, x की वैल्यू a के बीच में, a से a के b के b के बीच में लाई कर रही है, और यहाँ अगर a लेस देन जीरो है और b ग्रेटर देन जीरो है, a less than zero b greater than zero है, तो x स्क्वायर जो होगा वो मिनिमम कहाँ पे सेट होगा, जीरो पे, और इसकी मैक्सिमम वैल्यू b स्क्वायर से लेस होगी। That is your answer. Okay, next example देखते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके पास मान लीजिए x की वैल्यू माइनस सेवन है और यहाँ पे टू है, ओके, और आपको यहाँ पे एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी? तो देखिए एक्स स्क्वायर की वैल्यू बहुत सारे बच्चे यहाँ पे लिखेंगे कि एक्स स्क्वायर की वैल्यू टू जो है टू का स्क्वायर फोर हो जाएगी और माइनस सेवन का स्क्वायर जो है सॉरी फोर्टी नाइन हो जाएगी, जो कि बिल्कुल गलत है। देखिए ओके, फोर से बड़ी फोर्टी नाइन से कम, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए दो से माइनस सेवन है मतलब बीच में ज़ीरो आ रहा है, और जैसे ही ज़ीरो आता है तो मिनिमम वैल्यू आप ज़ीरो तो सेट कर ही दीजिए। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू जो होगी जीरो से बड़ी होगी, और इसमें जो ज़्यादा बड़ा नंबर है उसका स्क्वायर कर दीजिए तो कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन। ये कंसेप्ट बनाइए। ओके, सो इसको मैं बाय द फॉर्मूले कैसे लिख सकता हूँ, अगर फॉर्मूले की फॉर्म में क्वेश्चन आ गया कि if x is between a to b, okay, if x is between a to b and a is less than zero, a is less than zero and b is greater than zero, where mod of a is greater than mod of b, where mod of a is greater than mod of b, तो x स्क्वायर की जो वैल्यू होगी लोएस्ट कितनी होगी ज़ीरो, एंड जो हाईएस्ट वैल्यू होगी वो कितनी होगी ए स्क्वायर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
पहले हम लोग एग्जाम्पल समझ रहे हैं, बाद में उसके बाद उसका कंसेप्ट बना रहे हैं जिससे कि हम लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। तो जैसे मेरे पास x की वैल्यू जो है वो माइनस टू से लेकर के, सॉरी माइनस फाइव से बड़ी है और माइनस टू से छोटी है, मतलब इस बार दोनों ही छोटे हैं, है ना, ज़ीरो से। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर कहाँ से कहाँ लाई करेगा, तो अगर आप बोलोगे तो सोचोगे कि एक्स स्क्वायर जो है पाँच का स्क्वायर पच्चीस कर दो और जो है ये चार कर दो, तो ये बिल्कुल गलत है। देखिए अभी भी क्या है, माइनस टू और माइनस फाइव है, तो माइनस टू और माइनस फाइव का स्क्वायर करोगे तो ये पूरा का पूरा राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। आपको पता है जब इसको स्क्वायर करोगे तो ये पूरा का पूरा ओरिजिन के राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। तो जीरो से बात चलेगी, ओके, और कहाँ तक चलेगी, पच्चीस तक चलेगी। तो एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू होगी वो मिनिमम वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, ट्वेंटी फाइव, क्योंकि फाइव इसका स्क्वायर जो है वो ट्वेंटी फाइव है। तो देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर की value, oh sorry so sorry so sorry, देखिए यहाँ पे एक मिस्टेक हो गई मुझसे, क्योंकि बीच में minus two to minus five है, थोड़ा सा यहाँ पे मुझसे गलती हो गई है, ये नहीं होगा आंसर। देखिए माइनस टू है तो माइनस टू का स्क्वायर फोर बनेगा और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव बनेगा, मतलब ये पूरा का पूरा स्क्वायर इस तरफ पलट करके आ जाएगा जीरो के। तो मिनिमम वैल्यू फोर पे सेट होगी और maximum value five twenty five पे सेट होगी। तो इसका आंसर जो था एक्स स्क्वायर की वैल्यू, ये थोड़ी सी गलत लिखी थी, इसको सही करके लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, x square is from four to twenty five, zero नहीं आएगा। देखिए ज़ीरो तब आता है जब ओरिजिन क्रॉस होता है, एक मतलब एक शॉर्टकट समझ लीजिए कि ज़ीरो जब आता है ओरिजिन क्रॉस होता है। कंसेप्चुअली इसको देखा जाए तो कैसा बनेगा, इफ एक्स की वैल्यू ए से बड़ी है और बी से बी से छोटी है, ओके, और ए से बड़ी है, और जहाँ पर जो है ए और बी दोनों ही निगेटिव हैं, A is less than zero and B is less than zero, दोनों ही निगेटिव हैं। सो एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू होगी, एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, <clears throat> एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू होगी, क्योंकि माइनस टू है तो माइनस टू का स्क्वायर फोर मिनिमम पे सेट हो जाएगा, तो बी स्क्वायर सबसे छोटा और ए स्क्वायर सबसे बड़ा। तो ये सब ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन ऐसे आता है तब तो चलो बहुत ईजी है, बट यदि ऐसे आ जाता है तो आपको बनाना पड़ेगा इसको समझ करके कि क्या होगा। अब जैसे फॉर एग्जांपल एक और क्वेश्चन अपन लेते हैं, वो तो सिंपल है, अगला क्या लिया जाए, कोई सिंपल वाली बात है कि if x is less than A से बड़ा और बी से छोटा और ए भी ग्रेटर देन जीरो बी भी ग्रेटर देन जीरो, तो भाई बहुत ही सिंपल है, एक्स स्क्वायर जो होगा बी स्क्वायर से लेके ए स्क्वायर तक होगा। इसमें तो कोई बुद्धि लगनी नहीं है, बहुत ही सिंपल है, है ना, दोनों पॉजिटिव है तो क्या लगेगी बुद्धि इसमें। चलिए कुछ क्वेश्चन हो जाए कि भाई अगर x की वैल्यू जो है माइनस छः से लेकर के दो के बीच में है तो एक्स स्क्वायर क्या होगा। देखो भाई बीच में जीरो पड़ रहा है, मतलब मिनिमम वैल्यू जीरो सेट कर दो और मैक्सिमम वैल्यू जो बड़ा वाला है यानी कि थर्टी सिक्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि x की वैल्यू जो है माइनस सेवन से बड़ी है और माइनस टू से छोटी है, तो जीरो नहीं पड़ रहा है, तो एक्स स्क्वायर की minimum value four and maximum value forty nine, square करके देख लो, ठीक है ना, मिनिमम वैल्यू फोर और मैक्सिमम वैल्यू फोर्टी नाइन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, x की वैल्यू जो है माइनस सिक्स है और मैक्सिमम कितनी है, प्लस टेन है, और यहाँ मैंने इक्वल भी लगा रखा है, तो एक्स स्क्वायर करिए, बीच में जीरो पड़ रहा है तो मिनिमम वैल्यू किस पे सेट होगी, जीरो पे, और मैक्सिमम वैल्यू टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, x की वैल्यू जो है माइनस सेवन से शुरू हो रही है और फोर से छोटी हो रही है, ठीक है ना, तो देखो बड़ा कौन है, माइनस सेवन है और बीच में ज़ीरो पड़ रहा है, तो एक्स स्क्वायर जीरो से स्टार्ट होगा और कहाँ पर जाएगा, फोर्टी नाइन पर जाएगा, ठीक है ना, एक्स स्क्वायर जीरो से स्टार्ट होगा, फोर्टी नाइन पर जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो इसके साथ साथ कुछ और इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आप लोग याद कर लीजिए कि सेक थीटा जो होता है उसकी वैल्यू ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होती है, क्योंकि सेक का ग्राफ जो जाता है आपने देखा होगा इस तरीके से जाया करता है, तो इसकी जो वैल्यू होती है ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होती है, और इधर आने पर जो इसकी वैल्यू होती है okay always lesser than minus one. तो सेक थीटा की वैल्यू जो होती है वो हमेशा greater than one and sec theta is always lesser than और इक्वल टू कितना, माइनस वन। तो यदि इसके हम डोमेन रेंज की बात करें तो इसका जो रेंज होगा वो क्या होगा, minus infinity to minus one union one to infinity, या ये कह सकते हैं, इसी को हम क्या लिख सकते हैं, R minus minus one to plus one, मतलब minus one to plus one include नहीं होगा रिमूव में, है ना, मतलब इसमें से इतनी चीज़ें यहाँ से हटा देनी है। और कैसा लिख सकता हूँ नंबर लाइन में, ये माइनस वन है, ये प्लस वन है, तो नंबर लाइन में इसका जो रेंज बनेगा वो इस तरीके से बनेगा, यहाँ का कोई रीज़न नहीं आएगा। इसी तरीके से सिमिलरली जो कॉसेक थीटा का ग्राफ बनता है वो भी ऐसे ही बनता है। तो यदि कॉसेक थीटा देखा जाए तो cosec theta is always greater than और equal to one and cosec theta always less than और इक्वल टू माइनस वन, मतलब इसकी जो रेंज होती है minus infinity to minus one, okay, union one to infinity, sorry infinity में हमेशा ओपन इंटरवल लगाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं कुछ और रूल्स याद रखिएगा। X plus one upon x, x plus one upon x जो होता है हमेशा टू से बड़ा होता है, ओके, और माइनस टू से छोटा होता है, ठीक है ना। X plus one upon x always less than और इक्वल टू माइनस टू, तो इसकी जो वैल्यू होती है माइनस टू से छोटी है और टू से बड़ी है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू जो होगी कितनी होगी, टू होगी। ये कौन सी वैल्यू कहलाएगी इसकी, अ, <clears throat> इसकी वैल्यू हमेशा माइनस टू से छोटी होती है और टू से बड़ी होती है, ठीक है ना। तो इसकी मिनिमम वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, टू होती है।
ठीक है ना। और इसकी वैल्यू हमेशा माइनस टू से छोटी होती है, मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, टू है। तो यदि ग्राफ में देखा जाए तो ये ग्राफ में इसको कैसे जाएगा, एक्स प्लस, ये देखिए यहाँ पे मान लीजिए ये माइनस टू है, तो इसकी वैल्यू हमेशा माइनस टू से छोटी इधर की तरफ, और प्लस टू से माइनस टू से छोटी और प्लस टू से बड़ी। तो बहुत ही अद्भुत ग्राफ है ये, इसको आप ध्यान में रखिए, कई सारे क्वेश्चंस में आपकी ये मदद करता है कि x plus one upon x जो होता है टू से ग्रेटर होता है and x plus one upon x जो होता है वो माइनस टू से छोटा हुआ करता है, ठीक है ना। तो माइनस टू से छोटा होता है और प्लस टू से बड़ा होता है। इसको नोट कर लीजिए, आप इसको ए पी जी पी के कंसेप्ट से भी प्रूफ कर सकते हैं। कैसे करते हैं, मान लीजिए आपके पास कोई नंबर है एक्स है और एक वन अपॉन एक्स है, so you know a arithmetic mean is always greater than और equal to geometric mean. Okay, so arithmetic mean इसका कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा एक्स प्लस टू ए है ना, a b by a plus b by two, x plus one upon x by two always greater than और इक्वल टू जी एम कितना हो जाएगा, x into one upon x, ठीक है ना। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, x plus one upon x is always greater than equal to two, यहाँ पे वन हो जाएगा तो टू वन जा कितना हो गया टू। तो देख लीजिए x plus one upon x जो होता है वो हमेशा टू से क्या होता है, बड़ा या बराबर होता है। तो इसमें यदि इसकी मिनिमम वैल्यू देखी जाए तो कितनी आएगी, इसकी मिनिमम वैल्यू जो है टू आएगी, क्योंकि ये टू से हमेशा बड़ा या बराबर हुआ करता है। ओके डन। तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही लीनियर इनइक्वालिटी के बारे में। कमेंट करके बताइए कि आज का लेक्चर आपको कैसा लगा और आपकी जो भी क्वेरी हो उसको ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।